आज का चो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं, आज का चो टॉपिक है वो है डीप क्लिंजिंग, ठीक है, जैसे आपने बहुत अफ़ा सुनाया है कि हम डीप क्लिंग करते हैं, अपने कमरे की, अपने घर की, अपने वाश्रूम की, अपने वाडरोग की, अपने कबर्द, जितना डर्ट और जितना वेस्ट पड़ावा होता है, वो सब कुछ निकल जाए और जगा विल्कुल साफ सुतरी हो जाए जो हमारा टॉपिक है, क्लिंजिंग, उसका मतलब भी डीप क्लीनिंग और स्किन ही है, डीप क्लीनिंग करना क्यों जरूरी होता है, यह देखें, यह हमारा पोर है, यह हमारी स्किन के उपर जो पोर है, यह उसकी ओपनिंग आप समझें, यह उपर है, और यह नीचे आप जिसमें आपका sun block होता है, यह सब की concealer हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है, जो आप लगाते हैं, वो सब इसी के अंदर फसता जाता है, जब वो इसके अंदर फसता जाता है, और आप इसकी सफाई नहीं करेंगे, तो आप कुछ सोचें क्या होगा, आपकी skin जो है, वो आपको पहले जैसी नहीं लगेगी, आपकी skin आपको healthy, fresh, glowy, और आपको लगेगा, वो dull होती जारी है, और कोई makeup करके तो अच्छी लगती है, लेकिन आप तो पता नहीं मतलब skin को क्या होता जा रहा है, कि कुछ समझी नहीं आती है, कि आप normally, जैसी यह दिखती थी, इसका texture ही चें किये जाते हैं, लेकिन आपको अपनी skin और अपनी routine के हिसाब से appropriate product चूज करना चाहिए, जैसे मैं अभी आपको कुछ products जो है, वो दिखाऊंगी, और इनको जो अगर आप appropriate product यूज यह suitable product यूज नहीं करेंगे according to your skin, according to your routine, or requirement of skin, तो आप देखेंगे, कि आपको वो result नहीं म या दिन में दो दफा कर सकते हैं, एक दफा कर सकते हैं, कैसे करनी चाहिए, यह depend करता है कि आपकी skin जो है, वो किस किसम की है, अगर आपकी skin जो है, वो oily है, बहुत ज्यादा सीमम बनाती है, तो इसका मतलब है कि आप या बहुत ज्यादा उस पे पसीना आता है, या बहुत तो फिर आप दो दफा भी cleansing कर सकते हैं, जैसे सुबह उटके आप पहले cleansing करेंगे, उसके बाद face wash करेंगे, और रात को सोने से पहले cleansing करेंगे और फिर face wash करेंगे, ठीक है, लेकिन अगर आपकी skin जो है, वो normal है या normal to dry है, तो आप एक दफा भी cleansing कर सकते हैं, प्रेफरेबली अगर आप रात को करेंगे, तो क्या होगा कि सारा दिन जो भी आपने moisturizer, जो भी product, makeup, या फिर sand block, कुछ भी आप लगाते रहे हैं, वो सब कुछ जो है जो फसावा होगा, वो सारे का सारा clear हो जाएगा, और एक और फाइदा इसका बहुत बढ़ा यह होता है, कि जब आप deep cleansing करेंगे, और उसके बाद face wash करके अपनी night applications लगाएंगे, तो आप देखेंगे कि उनका result कितना जादा और कितना अच्छा हो जाएगा, कितना बेतर होगा, और आपकी skin आपको पहले से improved मेलेगी, ठीक है, texture wise भी और color wise भी, अच्छा, अब इसको पहले करते हैं face wash से या बाद में करते हैं, cleansing जो होती है वो आपने face wash करने से पहले करनी होती है, ठीक है, और आपको मैंने बता दिया कि किसी भी तरह की skin type हो, cleansing is required, ठीक है, अच्छा, ये तो हो गया कि अगर आप घर में cleansing करेंगे, तो फिर आपने किस तरह से करनी है, मैं आपको कुछ cleansing के products द कर लिया, यानि कि गीला नहीं करना पूरा पर हलका सा नम कर लिया, और उसके बाद आपने यहां पर अपनी cleansing का जो भी मिटीरियल हो लिया, और जैसे आप स्क्रब करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आपने cleansing कर लेनी है, अच्छा, क्लिंसिंग जो है, आप 10 से किंस करें, 10 से यहां डेली आपने मेक अप वेयर करना है, और उसके इलावा ब्लाक है, वाइट है बहुत बहुत बन जाते हैं, तो फिर या पिर अखनी है, तो फिर आप यह वाली cleansing clay जो है, इसको यूज कर सकते हैं, इसको भी मैंने आपको बताया, आप एक दफा पर यूज कर सकते हैं, और आप दो दफा भी यूज कर सकते हैं, एक मैंने आपको यह दिखा दी है, अच्छा, उसके बाद मैं आपको यह दिटोकसिफाइंग और डीप क्लिंजिंग मास्क दिखा रही हूं, ठीक है, इसको जो है, आप वीक में एक दफा यूज कर सकते हैं, जब आप इसको वीक म पहसी भी थी, आपके इसके अंदर, सब जो है, वो निकालने का, इवन ब्लाक हैट्स को भी रिमूव करने में हलपफुल है, कभी भी दबा दबा के आपने ब्लाक हैट्स नहीं निकालने, ठीक है, अच्छा, क्लिंजिंग का एक और जो प्रोसीजर है, या एक और अच्छा तरीके से नहीं हो सकती है, क्योंकि dead skin ये dead cells बहुत पड़े वे होते हैं, ठीक है, इसके अंदर मैंने पहले भी दिखायागा है, लेकिन exfoliation के लिए जो है, वो मैं आपको peels दिखा रही हूँ, जो आप महीने में 2 दफ़ा, यानि कि 15 days के gap से कर सकते हैं, ये देखें, ये जो आप बिल्कुल जैसे आप यूज करते हैं, कोई साभी scrub, उसी तरह से आपने 10 seconds के लिए यूज करना और फिर उतार देना है, इसको आपने छोड़ना नहीं है, ठीक है, अब जो मैं आपको दिखाने लेगी हूँ, ये भी AHA के साथ है, ये वाली पील लेकिन इसमें 8% पील ह जो मैंने पहले दिखाए है, वो 10% है, सकिन के हिसाब से, अगर सकिन थिक है, बहुत ज्यादा ओईली है, पसीना भी आता है, एक्नी फ्रोन है, तो फिर आप ये वाली कर सकते हैं, अगर आपकी नॉर्मल सकिन है, या मिचूर सकिन है, या नॉर्मल टु ड्राय सकिन है, तो फिर आप ये कर सकते हैं, तरीका जो है, वो सेम रहेगा, अच्या, अब ही देखे, अब आपके जहन में ये क्वेस्टन आ सकता है, या हमें पता होना चाहिए के पहले क्या करते है, सबसे पहले क्लिणस, उसके बाद ट्लिंजिंग, उसके बाद आपने एक्सपोलियेट करन उसके बाद आप मास्क यूज कर सकते हैं और फिर आपने टोनर लगाना है जब आप मास्क को उतारेंगे तो फिर टोनर जरूर लगाएं ठीक है अच्छा ये देखें ये मैं आपको इस तरह का टोनर दिखा रही हूं जो जिसके अंदर तीन तरह की चीजे हैं ठीक है ये क्या अगर किसी के सकन पर बहुत ज्यादा ओईल आता है बहुत ज्यादा पसीना आता है या ब्लाक हैट वाइट और पिम्पल्स बनते हैं तो फिर आपने ये वाला टोनर करना है इसके अंदर मेकप रिमूवर नहीं है इस सिफुल या कंप्लीट टोनर ये सोल टोनर है इसका मतल मतलब क्या कहते है इसमें भी आपने ये मेकप रिमूवर इसको यूज करेंगे ये भी आपका जो है वो सोल क्या कहते हैं टोनर है इसको आप फेस पॉश करने के बाद यूज करेंगे ठीक है अच्छा जो स्किन है उसकी सफाई इसलिए बहुत जरूरी होती है कि अगर आप आप बाजार से खरीद के क्लिंजिंग कर सकते हैं क्या आप घर में क्लिंजिंग नहीं कर सकते हैं देखें आप घर में क्लिंजिंग तो कर सकते हैं लेकिन जो किचन से आप प्रॉडक्स लेंगे या घर में से जो आप प्रॉडक्स यूज करेंगे वो जो है वो अनकंट्रो के उपर किसी भी किसम की allergy दे सकता है इसलिए प्रेफरेबली यह ज्यादा बेतर है कि आप जो है वो कोई जो ready product है जो के ready made product है जो के available होता है आप उसी को use करें rather than using आपके kitchen products ठीक है यह ज्यादा safe रहेगा अब हम आजाते हैं कि आप अपनी routine में जो है वो cleansing करते हैं और आप सारा ख्याल रख रहे हैं सब कुछ कर रहे हैं और पिर भी आपको लग रहा है कि तिनी क्योंके घर्मी बहुत जादा है आपको लग रहा है कि मेरी skin जो है ना उसकी tone उसका texture वो अच्छा नहीं है वो अभी क्लिनिक में आके क्लिंसिंग करवाएंगे तो आप देखें अगर आपके जो खुछ से यूज करने वाली चीजों का जो रिजल्ट है उससे कहीं ज्यादा रिजल्ट आपको मिल सकेगा जब आप जो है वो क्लिनिक में आके as a procedure उसको करवाएंगे ठीक है इसके लिए हमारे ना सिरफ आपका पोर साफ हो जाता है आपकी skin की dead layer उतर जाती है पट उसके साथ-साथ क्यूंके skin को oxygen मिलती है तो skin एक तम से जो है वो फ्रेश, healthy और ग्लोई हो जाती है ठीके जी तो यह था हमारा आज का जो भी मैंने आपके साथ डिसकस करना था यह आपको information देनी थी hopefully आपकी गल्तियां आपको समझ आ जाएंगी तेखें ऐसा होता है कि हमारे पास सारे के सारे प्रोडक्स पड़े होते हैं या हम उसको use भी कर रहे होते हैं लेकिन हम हमें यह पता नहीं होता और हम कोई ने कोई गल्ती कर रहे होते हैं जिससे हमारी skin पर हमें वो results नहीं मिल होते हैं जोके मिलने होते हैं चीके जी